Welcome to Sure Success. I hope you all are doing great. और आज मैं फिर से आप लोगों के लिए लेके आया हूँ हंड्रेड वर्ड्स की लिस्ट जो आपको इंग्लिश सीखने में मदद करेंगे। जैसा कि आप सभी लोगों को पता ही है, आज डे सेवेंथ है wordmeaning की सीरीज़ का। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आज का पहला वर्ड है मेलोडी। मेलोडी का मतलब है राग। ट्रिप, ट्रिप का मतलब है यात्रा। ऑफिस, ऑफिस का मतलब है कार्यालय। रिसीव, रिसीव का मतलब है प्राप्त करना। रो, रो का मतलब है पंक्ति। माउथ, माउथ का मतलब है मुंह। एग्जैक्ट, एग्जैक्ट का मतलब है सटीक। सिंबल, सिंबल का मतलब है प्रतीक। डाई, डाई का मतलब है मरना। लीस्ट, लीस्ट का मतलब है कम से कम। ट्रबल, ट्रबल का मतलब है मुसीबत। साउट, साउट का मतलब है चिल्लाओ। एक्सेप्ट, एक्सेप्ट का मतलब है सिवाय। रोट, रोट का मतलब है लिखा। सीड, सीड का मतलब है बीज। टोन, टोन का मतलब है स्वर। जॉइन, जॉइन का मतलब है शामिल होना। सजेस्ट, सजेस्ट का मतलब है सुझाव। क्लीन, क्लीन का मतलब है साफ। ब्रेक, ब्रेक का मतलब है तोड़। लेडी, लेडी का मतलब है महिला। यार्ड, यार्ड को हम यार्ड ही बोलेंगे इंग्लिश में और हिंदी में दोनों में ही। राइज, राइज का मतलब है वृद्धि। बैड, बैड का मतलब है बुरा। ब्लो, ब्लो का मतलब है झटका। ऑयल, ऑयल का मतलब है तेल। ब्लड, ब्लड का मतलब है खून। टच, टच का मतलब है स्पर्श। ग्रीव, ग्रीव का मतलब है बड़ी। सेंट, सेंट का मतलब है प्रतिशत। मिक्स, मिक्स का मतलब है मिश्रण। टीम, टीम को हम टीम ही बोलेंगे इंग्लिश में और हिंदी में दोनों में ही। वायर, वायर का मतलब है तार। कॉस्ट, कॉस्ट का मतलब है लागत। लॉस्ट, लॉस्ट का मतलब है खोया। ब्राउन, ब्राउन को हम ब्राउन ही बोलेंगे इंग्लिश में और हिंदी में दोनों में ही। वियर, वियर का मतलब है पहनना। गार्डन, गार्डन का मतलब है बगीचा। इक्वल, इक्वल का मतलब है बराबर।
सेंट, सेंट का मतलब है भेजा। चूज़, चूज़ का मतलब है चयन। फेल, फेल का मतलब है गिर गया। फिट, फिट को हम फिट ही बोलेंगे इंग्लिश और हिंदी दोनों में ही। फ्लो, फ्लो का मतलब है प्रवाह। फेयर, फेयर का मतलब है मेला। बैंक, बैंक को हम बैंक ही बोलते हैं इंग्लिश और हिंदी दोनों में ही। कलेक्ट, कलेक्ट का मतलब है इकट्ठा। सेव, सेव का मतलब है बचा। कंट्रोल, कंट्रोल का मतलब है नियंत्रण। डेसिमल, डेसिमल का मतलब है दशमलव। ईयर, ईयर का मतलब है कान। एल्स, एल्स का मतलब है बाकी। क्वाइट, क्वाइट का मतलब है काफ़ी। ब्रोक, ब्रोक का मतलब है तोड़ दिया। केस, केस का मतलब है मामले। मिडिल, मिडिल का मतलब है बीच। किल, किल का मतलब है हत्या। सन, सन का मतलब है बेटा। लेक, लेक का मतलब है झील। मोमेंट, मोमेंट का मतलब है पल। स्केल, स्केल का मतलब है पैमाने। लाउड, लाउड का मतलब है जोर। स्प्रिंग, स्प्रिंग का मतलब है बसंत। ऑब्जर्व, ऑब्जर्व का मतलब है निरीक्षण। चाइल्ड, चाइल्ड का मतलब है बच्चे। स्ट्रेट, स्ट्रेट का मतलब है सीधे। कॉन्सोनेंट, कॉन्सोनेंट का मतलब है व्यंजन। नेशन, नेशन का मतलब है राष्ट्र। डिक्शनरी, डिक्शनरी का मतलब है शब्दकोश। मिल्क, मिल्क का मतलब है दूध। स्पीड, स्पीड का मतलब है गति। मेथड, मेथड का मतलब है विधि। ऑर्गन, ऑर्गन का मतलब है अंग। पेई, पेई का मतलब है भुगतान। एज, एज का मतलब है उम्र। सेक्शन, सेक्शन का मतलब है अनुभाग। ड्रेस, ड्रेस का मतलब है पोशाक। क्लाउड, क्लाउड का मतलब है बादल। सरप्राइज, सरप्राइज का मतलब है आश्चर्य। क्वाइट, क्वाइट का मतलब है शांत। स्टोन, स्टोन का मतलब है पत्थर। टाइनी, टाइनी का मतलब है छोटे।
क्लाइंब, क्लाइंब का मतलब है चढ़ाई। कूल, कूल का मतलब है शीतल। डिज़ाइन, डिज़ाइन को हम डिज़ाइन ही बोलेंगे इंग्लिश में या फिर हिंदी में, दोनों में ही। पुअर, पुअर का मतलब है गरीब। लॉट, लॉट का मतलब है बहुत। एक्सपेरिमेंट, एक्सपेरिमेंट का मतलब है प्रयोग। बॉटम, बॉटम का मतलब है तल। की, की का मतलब है कुंजी। आयन, आयन का मतलब है लोहा। सिंगल, सिंगल का मतलब है एकल। स्टिक, स्टिक का मतलब है छड़ी। फ्लैट, फ्लैट को हम फ्लैट ही बोलेंगे इंग्लिश में या फिर हिंदी दोनों में ही। ट्वेंटी, ट्वेंटी का मतलब है बीस। स्किन, स्किन का मतलब है त्वचा। स्माइल, स्माइल का मतलब है मुस्कान। क्रीज, क्रीज को हम क्रीज ही बोलेंगे इंग्लिश में और हिंदी दोनों में ही। होल, होल का मतलब है छेद। जंप, जंप का मतलब है कूद। Okay, by this we come to an end of the video. आशा करता हूँ कि आप सभी लोगों को वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा हो तो लाइक कमेंट शेयर कर दीजिए और अगर चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर प्रेस कर दीजिए ताकि हमारे लेटेस्ट वीडियो अपडेट्स आप तक सबसे पहले पहुँचे। और जिन्होंने भी मेरे पिछले वीडियो वर्ड्स के ऊपर नहीं देखी हो वो ज़रूर से देखिएगा, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।